सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि ईश्वर की दया से आप सभी बच्चे घर पर स्वस्थ तथा सुरक्षित होंगे और साथ ही अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी आधार पाठ पुस्तक का पाठ तेईस सब्जियों के नाम का अध्ययन करेंगे। पाठ तेईस सब्जियों के नाम। बच्चों, आप यहाँ पे देख रहे हैं, कई चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं। ये सभी क्या है? सब्जी हैं और उसके नीचे उनके नाम लिखे हैं। यहाँ पे बच्चों, आपकी किताब में कुछ ही सब्जी है, गिनती में ये छह हैं। ऐसे तो बहुत सी सब्जियां होती हैं और हर सब्जी का अपना अलग-अलग नाम होता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर यहाँ पे छह सब्जियों के नाम है। आज हम लोग उसको पढ़ेंगे चित्रों के द्वारा और शब्दों के द्वारा उनके नामों को जानेंगे। तो पहला चित्र क्या है बच्चों? आलू का। आलू को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पटैटो। आलू शब्दों में कैसे लिखेंगे हिंदी में? बड़ा आ, ला, ला में बड़ा ऊ। क्या शब्द बनाइए? आलू। फिर हम देखेंगे दूसरा चित्र, ये क्या है बच्चों? जानते हैं आप लोग इसको भी। ये है प्याज। ये दूसरी सब्जी है प्याज। प्याज को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अनियन। अब हम यहाँ पे देखेंगे प्याज को शब्दों में कैसे लिखेंगे। आधा प, या, या में आ की मात्रा और ये जा, और जा के नीचे आप देख रहे हैं बिंदी, तो इसे हम पढ़ेंगे ज। तो ये पूरा शब्द क्या बनेगा? प्याज। फिर हम देखेंगे तीसरा चित्र बच्चों, ये क्या है? इस समय बहुत आ रही है ना ये वाली सब्जी, इसे क्या बोलते हैं? गाजर, है ना। गाजर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कैरेट। अब गाजर को हम शब्दों में कैसे लिखेंगे? गा, गा में आ की मात्रा, ज, र, गाजर। फिर हम देखेंगे चौथी सब्जी कौन सी है हमारी? ये कौन सा चित्र है? टमाटर, है ना। टमाटर कौन से रंग का होता है? लाल, है ना। टमाटर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? टमाटो। अब टमाटर को हम शब्दों में कैसे लिखेंगे? ट, म, म में आ की मात्रा, ट, र, टमाटर। फिर पांचवा चित्र हमारा क्या है? गोभी। गोभी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कॉलीफ्लावर।
अब उसे शब्दों में गोभी को कैसे लिखेंगे? गा गा में ओ की मात्रा, भा भा में बड़ी ई, गो भी गोभी। अब ये आखिरी चित्र है हमारा। ये कौन सी सब्ज़ी है बच्चों? ये है बैंगन। बैंगन को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ब्रिंजल, है ना? अब हम बैंगन को शब्दों में कैसे लिखेंगे? बा बा में ए की मात्रा और उसके बगल में आप देख रहे बिंदी है, फिर ग, न, तो इसे हम कैसे पढ़ेंगे? बैगन बैगन। एक बार फिर से बच्चों, हम ये छह सब्जियों के नाम को फिर से पढ़ेंगे। आप सभी बच्चे इसे ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले क्या है? आलू, प्याज, गाजर, टमाटर, गोभी, बैगन। फिर से मैं बोल रही हूँ, आलू, प्याज, गाजर, टमाटर, गोभी, बैगन। तो आशा करती हूँ बच्चों कि मैंने आपको आज का ये पाठ पाठ तेईस सब्जियों के नाम आपको पढ़कर समझाया और उनका अलग अलग चित्रों के द्वारा उनके नाम को भी पढ़कर बताया। आप सभी बच्चों को आज का ये पाठ समझ में आ गया होगा। अब इसी पाठ से संबंधित सभी कार्य आपके विद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध है। धन्यवाद।